अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। CAF 6 MFA कोई हमारा एक टेस्ट हुआ था NPV के सेक्शन से अभी प्रीवियस वीक में या इसी वीक में, कोई दो दिन पहले। पहले उसकी डिस्कशन कर लेते हैं कि दो क्वेश्चन थे उसके अंदर, और उसके बाद आज एक और अच्छा सा NPV पे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। जी, दो क्वेश्चन थे टेस्ट में। एक क्वेश्चन वन था हमारे पास टेन मार्क्स के लिए और एक क्वेश्चन टू था शायद कोई सिक्सटीन सेवनटीन मार्क्स के लिए। Question one, your company has identified करना क्या आपको, calculate NPV for each of the project के हर प्रोजेक्ट के लिए हमें NPV कैलकुलेट करना है। This mean question के अंदर एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट होंगे। So your company has identified a number of profitable projects for investment having a good internal rate of return projection. However, due to shortage of available funds, the company cannot invest in all the project. You have been assigned to determine the best strategy for capital rationing. Capital rationing एक एरिया है, टॉपिक है जो आप CA फाइनल में BFD में जाके पढ़ोगे। अभी इसको इग्नोर भी कर दो तुम्हारा मसला हल हो जाएगा। So following information is available about the projects. क्या हैं जी हमारे पास? A B C D E mean पांच प्रोजेक्ट्स हैं और पांचों के हमें NPV कैलकुलेट करनी है। मीन बेसिक NPV का नॉलेज टेस्ट हो रहा है। Investment needed today rupees in million, तो ए के लिए इतनी इनिशियल इन्वेस्टमेंट चाहिए, बी के लिए इतनी चाहिए, सी के लिए इतनी चाहिए, डी के लिए इतनी चाहिए, ई के लिए इतनी चाहिए। मीन ईयर जीरो वाली investment. Projected annual cash flows, project A में एनुअल कैश फ्लो 3.5 मिलियन मिलेगा, बी में 1.7, सी में 2.9 मिलियन, डी में 3.0 मिलियन और ई में 6.9 million. Cash inflows start from the end of the year, तो प्रोजेक्ट ए के कैश इनफ्लो स्टार्ट होंगे ईयर वन से और एंड होंगे ईयर सिक्स तक। मीन हमें जो है वो क्या करना है, one to six cash flow लेते हुए NPV कैलकुलेट करनी है। बी में कैश फ्लो स्टार्ट होंगे टू से और एंड होंगे टेन पे। सी में टू से स्टार्ट होंगे, नाइन पे एंड होंगे। डी में थ्री ईयर से स्टार्ट होंगे, ट्वेल्व पे एंड होंगे और ई में फोर से स्टार्ट होंगे, टेन में एंड होंगे। और इस तरह का हमने ऑलरेडी क्वेश्चन किया हुआ है कि अगर ये cash inflows from this year to this year मिले तो एनुइटी फैक्टर अप्लाई करके हमने NPVs निकाली हुई हैं। और appropriate discount rate for relevant risk level और डिस्काउंट फैक्टर टेन परसेंट है इसका, इसका थर्टीन परसेंट, इसका एट परसेंट, इसका ट्वेल्व परसेंट, इसका इलेवन परसेंट। अब हमें क्या करना है, पांचों प्रोजेक्ट्स की NPV निकालनी है। तो एक तरीका तो ये है कि बारी बारी एक एक प्रोजेक्ट को पकड़ें तो NPV निकालते जाएं तो अच्छा खासा लंबा काम हो जाएगा। इसका एक शॉर्टकट भी है। शॉर्टकट क्या है, एक ही टेबल के अंदर आप जो है वो सारी NPVs निकाल दो।
सर देखिएगा आपके पास प्रोजेक्ट ए है, प्रोजेक्ट बी है, प्रोजेक्ट सी है, प्रोजेक्ट डी है और प्रोजेक्ट ई है। सो ये क्या किया हमने जी, यहाँ पे प्रोजेक्ट ऊपर A B C D E लिख दिए। ठीक हो गया। सबसे पहले क्या करो जी, इनकी लाइफ, इनका टेन्योर ले लो प्रोजेक्ट का, हर प्रोजेक्ट का टेन्योर या लाइफ ले लो। सो लाइफ सर अगर हम देखें तो प्रोजेक्ट ए की लाइफ है year one to year six. So year one to year six. Project B year two से ईयर टेन तक, प्रोजेक्ट सी ईयर टू से ईयर नाइन तक, प्रोजेक्ट डी ईयर थ्री से ईयर ट्वेल्व तक और प्रोजेक्ट ई ईयर फोर से ईयर टेन तक। क्या ख्याल है, ऐसा? ओके जी। उसके बाद क्या लेना है चाहिए हमें, डिस्काउंट फैक्टर ले लो। डिस्काउंट फैक्टर कितना है देख लेते हैं जी, डिस्काउंट फैक्टर कितना है। सो डिस्काउंट फैक्टर जो है प्रोजेक्ट ए का जो है वो टेन परसेंट है, प्रोजेक्ट बी का जो है वो थर्टीन परसेंट है, प्रोजेक्ट सी का जो है वो एट परसेंट है, प्रोजेक्ट डी का ट्वेल्व परसेंट है, प्रोजेक्ट ई का इलेवन परसेंट है। कैश फ्लोज देखा जाए, सो प्रोजेक्ट ए के जो कैश फ्लोज हैं वो कितने हैं सर? प्रोजेक्टेड three point five million, three point five million positive, one point seven million, two point nine million, three point zero million और सिक्स पॉइंट नाइन मिलियन। अब हमें NPV निकालनी है तो क्या करो, पहले तो ये कैश फ्लो की आप जो है डिस्काउंटिंग कर लो, उसमें से हम क्या करेंगे, वो जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है वो माइनस ले लेंगे, तुम्हारे पास NPV आ जाएगी सबकी। क्या ख्याल है? तो क्या करो, इनके एनुटी फैक्टर ले लो। प्रोजेक्ट ए के लिए देखेगा जी एनुटी फैक्टर हमने लेना है ईयर वन टू ईयर सिक्स का, ईयर वन टू ईयर सिक्स का, तो एक वर्किंग वन स्टार्ट कर लेते हैं और वर्किंग वन में हम चले गए जी, हमने क्या करना है जी, ईयर वन टू ईयर सिक्स का एनुटी फैक्टर लेना है, तो वन माइनस वन पॉइंट रेट क्या है टेन परसेंट, क्या ख्याल है, raise to power minus six divided by क्या हो जाएगा पॉइंट वन जीरो। तो यहाँ से हमारे पास एनुटी फैक्टर आ जाएगा प्रोजेक्ट ए का, कितना आया, वैल्यू दे देंगे प्लीज़ मुझे
Fifteen point two four.
ना, दोबारा चेक करें, one minus one point one zero raise to power minus six divide by point one, annuity factor निकालना है, एनुटी फैक्टर हाँ पहले दे दें मुझे, एनुटी फैक्टर कितना है,
Fifteen point इसका जवाब फिफ्टीन पॉइंट टू फोर आ रहा
जवाब नहीं, मुझे सिर्फ एंटी फैक्टर दे।
एनुइटी फैक्टर दे रहा हूँ जो आपने दस
एंटी फैक्टर जो है वो ईयर सिक्स का, Mean year one two year six का फिफ्टीन पॉइंट समथिंग आ रहा है।
हाँ जी। जी, जो आपने इसकी कैलकुलेशन की, इसकी यही जवाब आ रहा है।
ये कैसे हो सकता है? एंटी फैक्टर ऐसे लेते ना छः साल का, one minus one point one zero mean one plus rate raise to power minus six divided by क्या करेंगे, रेट करेंगे।
हाँ जी, one one point one four की power
क्या ख्याल है? तो इसका मेरे ख्याल से तो फोर पॉइंट समथिंग आना चाहिए।
सर वो टोटल NPV का सर जवाब ये होती है।
हाँ,
वो टोटल एनपी की NPV का जवाब आ रहा है।
टोटल NPV का फोर पॉइंट समथिंग आ रहा है।
हाँ जी,
नहीं NPV नहीं, मुझे सिर्फ इस एंटी फैक्टर का आंसर चाहिए।
इसका फिफ्टीन पॉइंट टू फोर आ रहा है
नहीं, मेरे ख्याल से इसका फोर पॉइंट समथिंग आना चाहिए।
सर। उसको उसके अंदर से अगर हम माइनस टेन पॉइंट फाइव कर देना फिर हमारा जवाब ये आएगा।
माइनस
टेन पॉइंट फाइव जो हमने इनिशियल इन्वेस्टमेंट किया है, फिर हमारा ये जवाब आ रहा है।
इनिशियल इन्वेस्टमेंट माइनस करके ये जवाब आएगा।
हाँ जी जी,
नहीं, सिर्फ एंटी फैक्टर छः सालों का क्या आता है?
Fifteen point two four.
Fifteen point two four सिर्फ एंटी फैक्टर आ रहा है। उसको फिर मल्टीप्लाई बाय थ्री पॉइंट फाइव करेंगे, हमारे पास पीवी आएगी। मैं पीवी नहीं पूछ रहा, मैं सिर्फ एंटी फैक्टर का आंसर पूछ रहा हूँ, सिर्फ इतनी, सिर्फ इसका answer
Sorry sir, minus three four point three three
four point three five, four point three five. अब four point three five anti factor को हम कैश फ्लो से मल्टीप्लाई करेंगे, तुम्हारे पास क्या आ जाएगी सर? हमारे पास पीवी आएगी, NPV नहीं, PV आएगी।
P P
सर कितनी पीवी आती है? ये हमने निकाला है वर्किंग वन से। पीवी कितनी आती है?
fifteen point two
Fifteen point two four.
two four
और हमारे पास जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है वो हम कितनी कर रहे हैं सर? प्रोजेक्ट ए की ten point five million.
ten point
क्या ख्याल है? टेन पॉइंट फाइव माइनस कर देंगे, क्यों? उसका ईयर जीरो का डिस्काउंट फैक्टर अप्लाई करके भी ये माइनस टेन पॉइंट फाइव ही बचेगी। तो उसके बाद हमारे पास आ जाएगी NPV इस प्रोजेक्ट की कितनी?
Four point seven four
four point seven four. ठीक हो गया। अब हम चले गए जी प्रोजेक्ट बी में। प्रोजेक्ट बी में भी हमें क्या करना है? एंटी फैक्टर अप्लाई करना है ईयर टू टू ईयर टेन का। ईयर टू टू ईयर टेन का, तो हम एक वर्किंग टू में चले गए। यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले ईयर वन टू टेन का निकालेंगे। क्या कह रहा है? पहले ईयर वन टू ईयर टेन का निकालेंगे, और वो कैसे निकालेंगे sir? One minus one point rate क्या है? Thirteen percent raise to power minus ten divided by point one three.
thirteen point
क्या ख्याल है? देखिएगा क्या आंसर आया। ईयर वन टू ईयर टेन का डिस्काउंट फैक्टर
फाइव पॉइंट फोर
दोबारा चेक कीजिएगा।
ठीक है। Five four two six.
Five five point five point four two six, five point four two six. अब इसमें से हमने क्या करना है, ईयर वन का माइनस करना है। क्या ख्याल है, ईयर वन का माइनस करना है तो लेस कर देंगे हम क्या सर, ईयर वन का, और ईयर वन का सिर्फ आप निकालोगे तो वो तो डिस्काउंट फैक्टर आ जाएगा ना, One point one three raise to power minus one divided by point one three.
Ji.
सिर्फ ईयर वन का ज़रा मुझे बता दें क्या आएगा।
Discount नहीं लगता sir.
Thirteen percent rate पे ईयर वन का डिस्काउंट फैक्टर बस निकाल लें,
Point double eight.
Point double eight, point double eight को अगर हम इसमें से माइनस करेंगे तो हमारे पास जो है वो ईयर टू टू टेन का एंटी फैक्टर आ जाएगा।
Double eight.
देखिएगा वो कितना बनता है, four point five four six.
Four point five percent. Six.
So क्या करेंगे हम इसको फोर पॉइंट फाइव फोर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। ये हमने कहाँ से लिया है, वर्किंग टू से, तो हमारे पास पीवी आ जाएगी यहाँ की। पीवी मुझे बता देंगे कितनी है, वन पॉइंट सेवन मिलियन आपका कैश फ्लो है, फोर पॉइंट फाइव फोर सिक्स आपका जो है वो Entry factor है, seven point Seven two.
Seven point seven two eight. Seven two eight.
और इसमें से इनिशियल इन्वेस्टमेंट हमारी कितनी थी, six point four की, तो सिक्स पॉइंट फोर का डिस्काउंट फैक्टर वन हम अप्लाई करेंगे तो सिक्स पॉइंट फोर ही रहेगा।
Six point
तो हमारे पास यहाँ पे सर आ गया कितना, one point three two N P V year two की। क्या ख्याल है,
जी सर।
प्रोजेक्ट सी का भी इसी तरह से निकल आएगा। क्या ख्याल है, प्रोजेक्ट सी का भी इसी तरह से निकल आएगा कि आप पहले ईयर वन टू नाइन जो है वो क्या करोगे, एन टी निकालोगे, उसमें से ईयर वन की माइनस कर दोगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एंट्री फैक्टर अप्लाई करेंगे, पीवी आ गई इसकी कैश फ्लो की, और उसके बाद पीवी ऑफ इन्वेस्टमेंट हम माइनस करेंगे तो हमारे पास एनपीवी आ जाएगी।
जी sir.
प्रोजेक्ट डी के लिए ईयर थ्री टू थर्टीन है, तो पहले हमें year one to twelve, year one to twelve का एंट्री फैक्टर निकालना पड़ेगा, उसमें से हम माइनस करेंगे एंट्री फैक्टर ईयर वन और टू का, ईयर वन और टू का मीन दो साल का जो एंट्री फैक्टर वो माइनस करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास एंट्री फैक्टर आ जाएगा, उस पर पीवी अप्लाई करेंगे तो हमारे पास इन्वेस्टमेंट हमारे पास होगी, एनपीवी आ जाएगी। और इस तरह से प्रोजेक्ट ई के लिए हम ईयर वन टू टेन का एंट्री फैक्टर निकालेंगे पहले, फिर माइनस करेंगे कितने years,
Four three.
one two three, one two three mean तीन साल का एंट्री फैक्टर माइनस करेंगे तुम्हारे पास ये एंट्री फैक्टर आ जाएगा, वो अप्लाई करेंगे तुम्हारे पास एनपीवी आ जाएगी। मैं इनकी एनपीवी के आंसर आपको दे देता हूँ, बाकी आप कैलकुलेशन मेरे ख्याल से खुद कर लोगे। सो फाइव पॉइंट एट सेवन जो है वो प्रोजेक्ट सी की एनपीवी आएगी, वन पॉइंट थ्री जो है वो प्रोजेक्ट डी की एनपीवी आएगी, और टेन पॉइंट सिक्स सेवन जो है वो प्रोजेक्ट ई की एनपीवी आएगी।
सो ये दो मैंने कर दिए हैं, प्लीज़ बाकी ये तीन आप खुद कर लोगे। और ये काम हमने ऑलरेडी किया हुआ है, एंटी फैक्टर हमने गैप एंटी कैसे निकालनी है ये हमने ऑलरेडी काम किया हुआ है, कोई नई बात नहीं है, सिर्फ NPV आपने निकालनी है और इसी एक टेबल में आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक हो गया। चलें जी आगे हमारे पास टेस्ट में एक क्वेश्चन नंबर टू भी था। क्वेश्चन नंबर टू भी हमारे पास एक टेस्ट में है सर। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है सर? क्वेश्चन नंबर टू आपको NPV कैलकुलेट करनी है और IRR कैलकुलेट करना है। NPV और IRR कैलकुलेट करना है। क्या क्वेश्चन है जी? Diamond Investment Limited is considering to set up a plant for the production of a single product X49. The detailed rating to the investment are as under. The cost of plant amounting to 160 million would be payable in advance year 0 में। इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपकी आ जाएगी 160 मिलियन की। It includes installation and commissioning of the plant. Working capital of 20 million would be required at the commencement of the commercial operation. तो ईयर 0 में 20 मिलियन जो है वो आपका कैश आउटफ्लो आ जाएगा और लास्ट ईयर में इनफ्लो हो जाएगा ये। DIL intend to sell X49 at a cost plus 25%. Company sale करती है प्रोडक्ट कॉस्ट प्लस 25% पे, कॉस्ट प्लस 25% पे। This mean अगर आपके पास सेल होगी तो वो 125% होगी, hundred and twenty, one hundred and twenty five percent होगी। Okay, so D L, uh, intend to sell X49 at cost plus 25%. Cost does not include depreciation on plant. तो उसने बता दिया कॉस्ट के अंदर डेप्रिसिएशन इंक्लूडेड है ही नहीं। So sale for the first year are estimated at rupees 300 million. The sale quantity would increase at 6% per annum. Quantity increase होगी एवरी ईयर कितने परसेंट से? 6% से। मीन हर साल की सेल पे 1.06, ये तो अप्लाई होगा ही होगा, बाकी हमें साथ देखना पड़ेगा इन्फ्लेशन है तो वो भी अप्लाई करेंगे। This mean 300 million जो है वो कंपनी की क्या है, सेल है पहले साल की, कितनी? 300 मिलियन, और कॉस्ट प्लस 25% सेल है। This mean ये सेल 125% है, 125% है तो कॉस्ट 100% होगी, उसके ऊपर प्रॉफिट 25% है। क्या ख्याल है? फिर सेलिंग प्राइस 125%, तो अगर हमने कॉस्ट निकालनी है तो कॉस्ट क्या है, 100% इंटू 100 कर देंगे। क्या ख्याल है? तुम्हारे पास कॉस्ट आ जाएगी कितनी, 240 ईयर वन की। ठीक हो गया, ईयर वन की सेल 300 है तो कॉस्ट कितनी है, 240। Okay, the plant would be depreciated at the rate of 20% under the reducing balance method.
अब अगर तो टैक्स कैलकुलेट करना हुआ तो डेप्रिसिएशन हम लेंगे, वरना डेप्रिसिएशन नहीं लेंगे। मेथड उसने बता दिया जी क्या है, रिड्यूसिंग बैलेंस 20% रेट है और हम ऑलरेडी प्रीवियस एक दो क्वेश्चन इस तरह के कर चुके हैं। Tax depreciation is to be calculated on the same basis. Estimated residual value of plant at the end of its useful life of 4 years would be equal to its carrying value. और जो कैरिंग वैल्यू प्लांट की बचेगी डेप्रिसिएशन के बाद वही क्या होगी, रेजिडुअल वैल्यू होगी, मीन नेट जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है उसके एंड पे आएगी। And tax rate is 34% and tax is payable in year the liability arise. 34% tax भी होगा और हर साल का टैक्स जो है उसी साल में ही आएगा। DIL cost of capital is 18%. All cost and prices are expected to increase at the rate of 5% per annum. तो क्या हमारे पास कैश फ्लोज हैं, क्या सेल है हमारे पास, कॉस्ट है हमारे पास, डेप्रिसिएशन है हमारे पास, तो उसके बाद हम क्या करेंगे सर, प्रॉफिट निकाल लेंगे, उस पर टैक्स कैलकुलेट कर लेंगे, बाद में डेप्रिसिएशन एड बैक कर देंगे। और हमारे पास इनिशियल इन्वेस्टमेंट है 160 की, इनिशियल इन्वेस्टमेंट 160 की जो एंड पे रेजिडुअल वैल्यू जो होगी एसेट की वही रिकवर हो जाएगी और उसके बाद W D V residual value बन जाएगी। वर्किंग कैपिटल है हमारे पास 20 का इनिशियल आउटले में और एंड पे रिकवर हो जाएगा। डिस्काउंट फैक्टर हम 18% अप्लाई करेंगे तो हमारे पास एक NPV आ जाएगी। क्या ख्याल है? सॉल्व करने की मेरा नहीं ख्याल मुझे ज़रूरत है, हम इसे बड़े औखे क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, तो ये आप पे छोड़ रहा हूँ, आप लोग खुद से कर लोगे। NPV आपको बता देता हूँ, एट 18% जो NPV आएगी वो आएगी सर 10.84। एट 18% जो आएगी NPV वो आपकी आएगी 10.84। पॉजिटिव आएगी नेगेटिव आएगी? पॉजिटिव आएगी। अब हमें उसने कहा जी IRR calculate करना है, दिस मीन अब हमें एक नेगेटिव NPV भी कैलकुलेट करना पड़ेगा और नेगेटिव NPV पे जाने के लिए हमें डिस्काउंट फैक्टर इंक्रीज करना पड़ेगा। क्या ख्याल है? ये 18% पे इतना है तो हम क्या करेंगे, एक NPV at rate of 25% निकाल लेंगे। क्या ख्याल है? IRR के फार्मूला में पुट करेंगे तो इसका IRR जो है वो आपके पास आएगा सर 20.45%, 20.45%। ये आप लोग खुद से सॉल्व कर लोगे, सॉल्यूशन भी मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगा, आप लोग खुद से कर लोगे। क्या है, सेल है, उस पर एवरी ईयर आपने जो है वो यूनिट का इंक्रीज, क्वांटिटी का इंक्रीज जो है वो भी अप्लाई करना है 1.06 और इन्फ्लेशन 1.05 वो भी अप्लाई करना है। उसके बाद सर आपके पास कॉस्ट है तो कॉस्ट पे भी आपने इफेक्ट अप्लाई करना है। आपके पास तीसरा क्या है, डेप्रिसिएशन है, प्रॉफिट आ गया, टैक्स कैलकुलेट करेंगे, डेप्रिसिएशन एड बैक करेंगे, इनिशियल आउटले लेंगे और वर्किंग कैपिटल है। ठीक हो गया। खैर आगे चलते हैं, हमें एक अच्छा सा क्वेश्चन आज और हमारा वेट कर रहा है।
एक अच्छा सा क्वेश्चन हमारा वेट कर रहा है आज सर। हमारे उस क्वेश्चन बैंक में अगर हम वापस आ जाएं, एक क्वेश्चन नंबर टू होगा हमारे पास अयान ग्रुप के नाम से। क्वेश्चन नंबर टू जी, क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा प्लीज़। सपोज हमने कोई एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया हुआ है, स्टार्ट करते वक्त हमने उसकी NPV कैलकुलेट की होगी, पॉजिटिव होगी तो हमने प्रोजेक्ट स्टार्ट किया होगा, ठीक हो गया। उसके अंदर कुछ हमें इनफ्लोज भी मिल रहे हैं, कुछ आउटफ्लोज भी हैं हमारे, कॉस्ट भी है, सब कुछ कमिट हो चुका है, उसके अकॉर्डिंगली सब कुछ चल रहा है। सपोज पाँच साल का प्रोजेक्ट है, दो या तीन साल बाद हमें पता चलता है कि हमें ये बंद कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। तो बंद करने से अल्टीमेटली लॉसेज होंगे। क्या ख्याल है, बंद करने से लॉसेज होंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, जहाँ पे हमने डिसाइड किया बंद कर देना चाहिए, उससे ऑनवर्ड की हमें फिर NPV देखना पड़ेगी, उससे ऑनवर्ड की हमें NPV देखना पड़ेगी, उससे ऑनवर्ड क्या इनफ्लोज थे, क्या आउटफ्लोज थे, क्या टैक्स का इम्पैक्ट होगा, क्या हमारी कमिटमेंट है जो हमें ऑलरेडी पे करना ही करना है आगे तक, तो वो सारी चीज़ें हम इनकॉर्पोरेट करते हुए NPV निकालेंगे और उसकी बेस पर फिर डिसाइड कर सकते हैं। क्या ख्याल है? या उसने कहा नहीं, हम अगर बंद करते हैं तो ये जो एसेट है ये इतने का बिक भी जाएगा, चलिए एसेट इतने का बिक जाएगा तो फिर देखेंगे उस डेट पे एसेट की बुक वैल्यू क्या थी, WDV क्या थी, सेलिंग प्राइस कितनी है, देखेंगे गेन है या लॉस है, गेन है तो उसके ऊपर भी टैक्स का इम्प्लीकेशन हम देखते हुए फिर डिसाइड करेंगे क्या इधर बंद करना ऑप्शन ठीक है या इसको आगे चलाना ठीक है। ठीक हो गया। तो इसी तरह का एक ये क्वेश्चन है कि कंपनी ने ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया हुआ था, कुछ अरसे के बाद कंपनी को पता चला कि नहीं हमें बंद कर देना चाहिए और बंद करने से ये एसेट इतने में सेल हो जाएगा, तो हम देखेंगे वो सेल करने से कितना बेनिफिट हो रहा है या आगे फर्दर इसको चलाते हैं तो फिर कितना बेनिफिट हो रहा है, तो वो डिसीजन हमसे मांगा जा सकता है कि इधर इसे चलाया जाए या बंद कर दिया जाए। ठीक हो गया। तो उसमें सारी चीज़ें जो भी फैक्टर्स इनकॉर्पोरेटेड हैं उनको हम कंसीडर करेंगे। हाँ, सो एक क्वेश्चन हमें मिलेगा अयान ग्रुप के नाम से। क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास हमारे नोट्स में। क्या करना क्या है जी आपको, रिक्वायरमेंट है आपके पास, आपके पास एक रिक्वायरमेंट है sir, by using the net present value method recommend whether management of AG Ayan Group should continue to operate SC for a further period of three years or discontinue it now.
NPV की बेस पर आपने बताना है कि आइदर जो है वो इस प्रोजेक्ट को कंटिन्यू किया जाए या डिसकंटिन्यू कर दिया जाए। ठीक हो गया, आइए देख लेते हैं जी क्या है हमारे पास। कहता है Ayan group opened a pizza outlet under the brand name Say Cheese SC 2 years ago. दो साल पहले आपने एक एससी प्रोजेक्ट स्टार्ट किया। The initial assessment of the investment is SC has high financial prospects. Mean उस वक्त आपको prospect financial अच्छे नज़र आ रहे थे, NPV positive नज़र आ रही थी, आपने start कर दिया। मीन प्रोजेक्ट स्टार्ट हुए दो साल हो चुके हैं, प्रोजेक्ट स्टार्ट हुए दो साल हो चुके हैं। AG entered into a 5 years rent agreement for pizza outlet. The rent for the first year was agreed at rupees 60,000 subject to an annual increment of 10%. तो आपका जो रेंट एग्री हुआ था वो 6,000 था, एग्री हुआ था, मीन पहले साल का 60,000 होगा और उसके बाद एवरी ईयर उसके ऊपर एनुअल इंक्रीमेंट लगेगा कितना, 10% का। और जब ये 10% एनुअल इंक्रीमेंट बता दिया है तो this mean ये इन्फ्लेशन ही है। अब अगर कोई क्वेश्चन के अंदर और कोई जनरल इन्फ्लेशन होगा तो क्या वो इस पर अप्लाई करना है फिर? नहीं, क्यों? इसका स्पेसिफिक इन्फ्लेशन ऑलरेडी दिया हुआ है। ठीक हो गया। जब किसी कॉस्ट का कोई स्पेसिफिक इन्फ्लेशन दिया गया हो तो फिर आपने जो जनरल इन्फ्लेशन है वो फिर फर्दर नहीं करना, क्यों? ये 10% इंक्रीज होगा, ये रेंट इंक्रीज होगा, ये है ही क्या, बेसिकली इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट है। ठीक हो गया। तो फर्दर अगर कोई और जनरल इन्फ्लेशन रेट होगा तो इस पर नहीं, बाकी चीज़ों पे अप्लाई होगा, इसका 10% के। ओके जी, 10% से जो है वो रेंट इंक्रीज होगा for pizza preparation. AG imported equipment amounting to rupees 5 million having a useful life of 5 years with a residual value of 1 million. तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है आपकी कितनी सर, 5 मिलियन की, जो आपको एंड पे 1 मिलियन पे बैक भी करेगी। Mean residual value, scrap value 1 million है। After 2 years of operation, दो साल चलाने के बाद SC has failed to achieve desirable results and the management of AG is sceptical. Sceptical mean शक व शुबहात में है, whether to continue to operate SC for further 3 years or not. तो दो साल चलाने के बाद सर आप शक व शुबहात में आ गए कि आइदर इसको फर्दर हम 3 साल चलाएं या ना चलाएं।
कंटिन्यू करें।
This mean अभी हम ईयर 2 के एंड पे हैं, क्या ख्याल है? तो ईयर 3 4 5 जो है हमारा 3 साल अगले, वो हमने देखना है कि इसे चलाया जाए या ना चलाया जाए। You have been provided the following information in this regard. हमारे पास कुछ इंफॉर्मेशन है। Sales for the first 2 years were amounted to 7.5 million and 9 million respectively. Mean year 1 की 7.5 मिलियन है, ईयर 2 की 9 मिलियन है। क्या ख्याल है?
जी सर।
Variable cost for the first two years were amounted to 6 million and 7.08 million. Year 1 की 6 million, year 2 की 7080,000 respectively. The fixed cost other than rent and depreciation for the first two years were amounted to 500,000 and five twenty five thousand. Mean year 1 year 2 की फिक्स कॉस्ट भी इसने दे दी, सेल, वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट ईयर 1 2 दोनों की दे दी, और ईयर 2 की ज़्यादा है, ईयर 1 की कम है। क्यों? शायद कहीं बताया होगा। The trend in sale, variable cost and fixed cost other than rent and depreciation. The trend in sale, variable cost and fixed cost other than rent and depreciation from year 1 to year 2 is expected to continue in future. Mean year 1 से ईयर 2 तक जितनी सेल इंक्रीज हुई है ये परसेंटेज आगे 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5 भी अप्लाई होगी। ठीक हो गया, वो परसेंटेज हमें निकालना पड़ेगी। उस तरह से वेरिएबल कॉस्ट ईयर 1 से ईयर 2 में जितनी इंक्रीज हुई है जिस परसेंट से, वही परसेंट आगे ईयर 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5 भी अप्लाई होगी। और फिक्स कॉस्ट भी ईयर 1 टू 2 जितनी इंक्रीज हुई है वही परसेंटेज आगे 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5 भी अप्लाई होगी। ठीक हो गया। मीन तीनों जो हमारे पास इस वक्त कैश फ्लोज हैं, sale, variable cost, fix cost, उनका इंक्रामेंट जो है वो उसने हमें बता दिया है कितना कितना इंक्रीज होगा आगे further. The trend in sale, variable cost and fixed cost other than rent and depreciation from year 1 to year 2 is expected to continue in future. क्यों? रेंट का तो सेपरेट उसने हमें बता दिया था, और डेप्रिसिएशन वैसे ही कोई रेट होगा या कोई मेथड होगा तो उसके अकॉर्डिंगली चार्ज होनी है। If management of AG decide to discontinue the investment in SC now, mean अगर हम 2 साल बाद इस प्रोजेक्ट को बंद कर देते हैं, equipment could be sold for rupees 4 million, तो इक्विपमेंट आपका 4 मिलियन का बिक सकता है जो आपने 5 मिलियन का 2 साल पहले लिया था। Further termination of rent agreement would require 3 month notice period, लेकिन 3 माह का रेंट आपको साथ पे करना पड़ेगा, तो देखना पड़ेगा आज कितना रेंट है तो आगे कितना पे करना पड़ेगा। ठीक हो गया। Applicable tax rate is 30% and is payable in the year in which liability arises. Tax implication भी है। तो ऑब्वियसली अगर आप इक्विपमेंट बेचते हो गेन पे तो उसका टैक्स भी आपको गेन का देना पड़ेगा। क्या कहना है? फर्दर आगे आपके जो है वो रेंट हैं अगर 3 माह के, तो उनकी कोई टैक्स सेविंग का इम्पैक्ट भी आएगा। क्या ख्याल है? क्यों अगर रेंट पे करते चलाते आगे तो रेंट पे करना पड़ना था। क्या ख्याल है? तो उस सूरत में इनकम माइनस एक्सपेंसेस, तो टैक्स का इम्पैक्ट सेविंग की सूरत में आता है। सो टैक्स Depreciation on equipment is allowed at the rate of 25% under reducing balance method, depreciation rate 25% WDV method. The cost of capital of AG is a 16% और 16% cost of capital है। क्या ख्याल है? अगर हम इस प्रोजेक्ट को देखें, अभी आपने आंसर उतारना नहीं है, आंसर मैं बताऊंगा जब तब आपने उतारना है, अभी फ़िलहाल आपने आंसर नहीं उतारना। सर इधर ज़रा देखिएगा मैं करने क्या जा रहा हूँ। हमने कहा जी हमारे पास इस प्रोजेक्ट में क्या होगा, कोई ईयर ज़ीरो भी होगा, ईयर वन भी होगा, ईयर टू भी होगा, ईयर थ्री भी होगा, ईयर फोर भी होगा और ईयर फाइव भी होगा। ठीक हो गया। टैक्स की इम्प्लीकेशन है? बिल्कुल है। This mean हमने प्रॉफिट निकालने के लिए पहले हमने सेल्स लेनी है, सेल्स लेनी है। सेल्स पहले साल की उसने मैं बताई सर कितनी, पहले साल की सेल्स सर कितनी है हमारे पास, seven point five, seventy five hundred ले लूँ मैं, क्या करें, फिगर्स इन थाउजेंड ले रहा हूँ। दूसरे साल की कितनी है सर, नाइन थाउजेंड। उसने कहा वन टू टू जो ट्रेंड है यही आगे भी अप्लाई होगा। तो वन टू टू अगर आप ट्रेंड देखो तो क्या करो, ये डिवाइडेड बाय ये करो तो आपके पास एक रेशियो आ जाएगी one point two zero. This mean sale increase हो रही है कितने परसेंट से, ट्वेंटी परसेंट से। ऐसे ही है। तो क्या करो, नाइन थाउजेंड को क्या करो सर, नाइन नहीं, ईयर ज़ीरो की सेल है, ईयर वन की सेल है, year one की सेल है सर सेवेंटी फाइव हंड्रेड और नाइन थाउजेंड।
ये वन की sir
तो ट्वेंटी परसेंट इस पर अप्लाई करो तो ईयर थ्री की सेल आ गई सर, कितनी ईयर थ्री की सेल आती है, one zero eight double zero.
one zero eight zero double zero
Year four की सेल इस पर ट्वेंटी परसेंट अप्लाई करो,
one two nine six zero six zero
one two nine six zero. Sir year three, uh, five की भी सेल मुझे प्लीज़ बता दें, One triple five to.
one triple five two.
इसके बाद हमारे पास सर क्या है, वेरिएबल कॉस्ट है।
Ji sir.
So variable cost year one की सर कितनी है, सिक्स थाउजेंड,
जी सर।
ऐसे ही है। ईयर टू की कितनी है सर, सेवन ज़ीरो एट ज़ीरो। तो इसका भी ज़रा रेट निकाल लें, seven zero eight zero divided by six thousand कितना आ गया, one point one eight, mean eighteen percent.
Eight
क्या ख्याल है? सो इस पे एटीन परसेंट अप्लाई करें, मीन वन पॉइंट वन एट करते हैं इस पे,
eight three five four point four
eight three five four, eight three five four point four को इग्नोर कर दो, राउंडिंग हम कर रहे हैं, एट थ्री फाइव फोर ले लो।
point four
नेक्स्ट क्या बनेगी,
nine eight five eight
nine eight five eight. Next क्या बनेगी sir, double one six three two.
double one six three two
उसके बाद हमें क्या लेना है सर? फिक्स कॉस्ट लेनी है।
Yes sir.
Fix cost अगर आप देखो तो ईयर वन की उसने कहा जी कितनी है? 500 और नेक्स्ट की कितनी है?
Yes sir.
525। तो प्लीज़ ज़रा इसका भी रेट ले लेंगे, five two five divide by five hundred, five percent ये भी आ गया।
Five percent हो जाएगा।
सो नेक्स्ट फाइव परसेंट से ग्रो करें प्लीज़। ईयर थ्री की बताएं,
Double one double five one one
double five one, next
five seven eight
five seven eight, next six zero seven.
six zero seven
ठीक हो गया। और कोई कॉस्ट है सर? सर और कोई कॉस्ट है?
rent
rent, rent है सर, रेंट है सर। रेंट कितना था पहला? सिक्स, पहला रेंट कितना था सर? सिक्स हंड्रेड, सिक्स hundred और टेन परसेंट से ग्रो होना है एवरी ईयर, तो पहला रेंट है सर सिक्स हंड्रेड, दूसरा रेंट कितना होगा टेन परसेंट से ग्रो करके?
जी sir six hundred sir six sixty
six sixty. तीसरा कितना होगा sir?
seven two six
seven two six. चौथा कितना होगा sir?
seven ninety nine
seven ninety nine. और पांचवा कितना होगा sir?
eight seventy eight.
Eight seventy eight. और सर डेप्रिसिएशन लेनी है हमने, डेप्रिसिएशन लेनी है।
जी सर। Five thousand sir.
और डेप्रिसिएशन सर हमें यहाँ पे थोड़ी सी वर्किंग करना पड़ेगी उसकी। मैं अगर यहाँ पे वर्किंग कर लूँ नाराज़ तो नहीं होगे आप लोग? ओके सर, डेप्रिसिएशन की हम वर्किंग वन करने जा रहे हैं फॉर डेप्रिसिएशन। देखिएगा सर, कॉस्ट थी हमारे पास कितनी?
Five thousand
five thousand. ठीक हो गया। तो पहली जो हमारी डेप्रिसिएशन होगी सर वो होगी डेप्रिसिएशन कितनी? फाइव थाउजेंड पे twenty five percent, तो वो सर आ गई कितनी?
twenty five
वन टू फाइव ज़ीरो। वो Minus की तुम्हारे पास डब्ल्यू डी वी आ गई सर कितनी?
ji sir.
Three seven five zero,
Three seven five zero
three seven five zero sir. उसके बाद सर ये हमारी थी ईयर वन की डेप्रिसिएशन, तो ईयर टू की हम जब डेप्रिसिएशन अप्लाई करेंगे सर तो वो three seven five zero into twenty five percent करेंगे सर, वो कितनी बनेगी?
nine three seven point five
nine three seven point five.
five
ये माइनस किया तुम्हारे पास W D V year two के एंड पे आ गई कितनी? ईयर टू के एंड की डब्ल्यू डी वी बता दें please.
two eight one two point five
two eight one two point five, two eight one two point five. Sir इसमें से ईयर थ्री की डेप्रिसिएशन हम निकालेंगे सर, इसी पे ट्वेंटी फाइव परसेंट अप्लाई करके कितना?
seven zero three point one
seven zero three point one.
one
ये माइनस किया तुम्हारे पास W D V year three की कितनी आई सर?
Two one zero nine point
two one zero nine,
point four.
two one zero nine point four. Sir उसके बाद ईयर फोर की डेप्रिसिएशन हम देखें ज़रा कितनी बनती है, two one zero nine point four into twenty five percent, Five two seven point Three five, ये माइनस किया तो सर हमारे पास W D V year four की कितनी बनी?
Five two seven point three five. Three five.
ईयर फोर की one five eight two, one five eight two.
One five eight two point
Sir इसमें से ईयर फाइव की डेप्रिसिएशन अगर आप माइनस कर दें सर तो वो कितना बनेगा?
three nine five point five.
Three nine five point five, ये माइनस किया तो सर एंड पे रेजिडुअल वैल्यू हमारे पास कितनी बनी, डब्ल्यू डी वी कितनी बनी?
Double one eight six point four.
Double one eight six point five sir हमारे पास डब्ल्यू डी वी जो है वो एंड पे बच गई। ठीक हो गया, एंड पे हमारे पास डब्ल्यू डी वी इतनी बचती है। अब अगर हम डेप्रिसिएशन सर यहाँ पे अप्लाई करें वर्किंग वन से, ईयर वन की डेप्रिसिएशन सर हमने निकाली कितनी, one two five zero. Year two की डेप्रिसिएशन सर हमने निकाली nine thirty seven point five. Year four, uh, three की हमने निकाली सर सेवन ज़ीरो थ्री पॉइंट वन, और फिर हमने निकाली सर फाइव ट्वेंटी सेवन पॉइंट फोर, और फिर सर हमने निकाली थ्री नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव। ठीक हो गया, ऐसी है। कोई और चीज़ भूल गए हो आप इन, अ, कैश फ्लोज में लेना? उसने कहा एसेट आपने सर लिया है कितने का, पाँच मिलियन का, एंड पे एक मिलियन का बिकेगा भी, पाँच साल बाद एक मिलियन का बिकेगा भी, क्या ख्याल है? तो पाँच साल बाद बुक वैल्यू कितनी है, double one eight six point five, double one eight six point five. तो दिस मीन डिस्पोजल अगर हम देखें सर तो डिस्पोजल जो है वो होनी है कितने से, वन मिलियन से। क्या ख्याल है? तो आपके पास क्या आ गया सर, one eight six point five का लॉस ऑन डिस्पोजल होगा। तो ये लॉस ऑन डिस्पोजल प्रॉफिट की कैलकुलेशन में आप कंसीडर करोगे, प्रॉफिट की कैलकुलेशन में कंसीडर करोगे तो क्या लिया सर हमने, लॉस ऑन डिस्पोजल कितना, ईयर फाइव में कितना, one eighty six point five. Sir positive लूँगा या नेगेटिव लूँगा मैं? नेगेटिव क्यों, लॉस है, लॉस है, प्रॉफिट में से माइनस हो रहा होगा। सर हमने क्या करना है जी, यहाँ से निकालने हैं प्रॉफिट। क्या निकालेंगे यहाँ से, प्रॉफिट, उसके ऊपर हम अप्लाई करेंगे tax at the rate of what rate, at the rate of thirty percent. Sir मुझे प्रॉफिट ज़रा बताइएगा, ईयर वन का प्रॉफिट मुझे ज़रा बताइएगा प्लीज़।
माइनस एट फाइव ज़ीरो eight five eight five zero.
Minus 850 negative. Okay, year two का ज़रा मुझे बताइएगा।
Minus two zero two point five.
202.5 नेगेटिव आ रहा है सर। ईयर थ्री का बताइएगा।
Four six five point nine positive.
465.9 पॉजिटिव, 466 कर लूँ।
जी कर
चलें जी, नेक्स्ट ईयर फोर का बताइएगा। ठहरी का ये 703 है ईयर थ्री की डेप्रिसिएशन 703.1, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
Double one nine seven point six.
Double one nine seven sir, double one nine seven आ रहा है। और लास्ट का बताइएगा ज़रा।
One eight five three.
One eight One eight five Three, ठीक हो गया।
Five three. Three positive.
इससे हम सर क्या करेंगे, टैक्स कैलकुलेट करेंगे at the rate of thirty percent. मुझे सिर्फ ये तीन फिगर के टैक्स दीजिएगा, लास्ट जो पॉजिटिव है फोर सिक्सटी सिक्स का One thirty nine point eight one forty कर लूँ नेगेटिव, और इसका
One thirty nine point eight five निकाल दीजिए। जी सर। थ्री फाइव नाइन
थ्री फाइव नाइन और लास्ट का
ट्रिपल फाइव
ट्रिपल फाइव। उसके बाद सर NPV निकालने के लिए हमने क्या करना होगा, डेप्रिसिएशन और लॉस को एड बैक करना होगा, क्या ख्याल है? सो क्या करेंगे सर, हम डेप्रिसिएशन को एड बैक करेंगे। एड डेप्रिसिएशन सर कितनी हर साल की जितनी इतनी आपने चार्ज की है ट्वेल्व फिफ्टी, Nine thirty seven point five, seven zero three point one, five twenty seven point four और थ्री नाइन फाइव पॉइंट फाइव। और सर क्या करना है आपने, लॉस जो है वो भी ऐड बैक करना है, कितना, वन एटी सिक्स पॉइंट फाइव। उसके बाद सर आपने क्या करना है, इनिशियल इन्वेस्टमेंट भी अपनी लेनी है सर, वो कितनी थी सर, फाइव थाउजेंड फाइव मिलियन की थी। और एंड पे आपको क्या मिलना था, वन मिलियन मिलना था वापस। कोई वर्किंग कैपिटल भी था सर इसके अंदर?
हाँ जी सर।
वर्किंग कैपिटल था इसके अंदर?
जी जी।
कितना वर्किंग कैपिटल था सर? मेरा नहीं ख्याल कोई वर्किंग कैपिटल था, नहीं था।
नहीं
अब ज़रा यहाँ पे रुको, हुआ क्या, कंपनी ने ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था जिसके अकॉर्डिंग ये सारे कैश फ्लोज थे, ठीक हो गया। अगर हमें कहा जाता कि इस प्रोजेक्ट की NPV कैलकुलेट करें तो हम इस तरह करते। उसने कहा कि अभी हम जो हैं वो कहाँ पे हैं, ईयर टू पे हैं। अभी हम कहाँ पे हैं, ईयर टू पे हैं। और यहाँ पे डिसाइड करना है कि हम इस प्रोजेक्ट को आगे फर्दर चलाएं या ना चलाएं। क्यों? पहले दो सालों के रिजल्ट्स अच्छे नहीं हैं, ठीक हो गया। तो हमने जो अपनी कैलकुलेशन अब से ऑनवर्ड करनी है NPV की, वो हमने करनी है यहाँ से ऑनवर्ड। This mean ये जो है ये हमारा होगा अब ईयर वन, ये होगा हमारा ईयर टू और ये होगा हमारा ईयर थ्री। इसको हमने क्या करना है, ये जो दो साल हैं इनको हमने करना है इग्नोर। हमने कैलकुलेशन करनी है यहाँ से ऑनवर्ड। ईयर थ्री की सेल हमें निकालनी है एज ए ईयर वन, ठीक हो गया। हम यहाँ पे डिसीजन लेने जा रहे हैं आगे, तो हमें इस डेटा की NPV कैलकुलेट करनी है सिर्फ, पूरी नहीं, हमें सिर्फ इस डेटा की NPV कैलकुलेट करनी है कि इसको आगे अगर फर्दर तीन साल चलाते हैं तो तीन साल के क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं।
जी।
तो उसमें हमारे लिए ये ईयर वन होगा, क्यों अभी हम राइट now यहाँ पे हैं तो ये ईयर वन होगा, ये ईयर टू होगा और ये ईयर थ्री होगा।
जी।
क्या कहना है? तो ईयर वन की सेल आप निकाल सकते हो कि उसने वन और टू की बता दी, उसने कहा यही ट्रेंड आगे चलेगा तो टू की सेल हमारे पास है कितनी, नाइन हंड्रेड थाउजेंड, तो यही ट्रेंड आगे चलेगा, मीन इसका ट्वेंटी परसेंट आगे इंक्रीज करते चले जाएंगे। ईयर टू की उसने कहा जी वेरिएबल कॉस्ट ये है और यही ट्रेंड आगे चलेगा, तो वो हमने देख लिया जी एटीन परसेंट ट्रेंड है, तो ईयर टू का एटीन परसेंट इनकारपोरेट करके आगे ईयर थ्री फोर फाइव की आपके पास वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगी, फिक्स कॉस्ट भी आ जाएगी। क्या कहना है? डेप्रिसिएशन के लिए आप ठीक है ये वर्किंग सारी करोगे तो वहाँ से पता चलेगा भाई ईयर थ्री की डेप्रिसिएशन क्या होगी, ईयर फोर की डेप्रिसिएशन क्या होगी, ईयर फाइव की डेप्रिसिएशन क्या होगी, वो पुट करेंगे।
लॉस भी निकल आएगा, क्यों हमें पता है कि एंड पे इतने का बिकना था और अभी डब्ल्यू डी बी ईयर फाइव पे इतनी होगी। रेंट ईयर वन का अगर सिक्सटी था, सिक्स हंड्रेड था तो ईयर टू का टेन परसेंट इंक्रीज करके सेवन सिक्सटी सिक्स होगा। तब ईयर थ्री का क्या होगा, उसका टेन परसेंट इंक्रीज करके सेवन ट्वेंटी सिक्स, उसका टेन परसेंट इंक्रीज करके, उसका टेन परसेंट इंक्रीज करके। मीन हमें बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये तो मैंने सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए बनाया कि हमने करना क्या है। इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते वक्त हम क्या करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। Sale, variable cost, fix cost, rent, depreciation और लॉस। तुम्हारे पास क्या आ गया, प्रॉफिट आ गया, उस पर हम टैक्स अप्लाई करेंगे। क्या कहना है, कैश आउटफ्लो लिया, डेप्रिसिएशन एड बैक की, लॉस एड बैक किया और एंड पे रेजिडुअल वैल्यू भी ईयर फाइव में थी। क्या कहना है, और यहाँ से अगर हम एक NPV निकालें तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएंगे सर, नेट कैश फ्लोज आ जाएंगे। क्या ख्याल है, net Cash flows sir कितना बनता है,
Yes sir. One zero two nine point nine.
One zero two nine point one.
Two nine point one.
Next
कर रहा हूँ sir. One three six five point four.
one three six five, next
Point four. One three
eighteen fifty three minus this plus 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 plus
two double eight zero.
two eight zero. ठीक हो गया। अब इससे हम क्या करेंगे सर, डिस्काउंट फैक्टर अप्लाई कर देंगे। कितने रेट से, क्या रेट था, sixteen percent.
Sixteen
So sixteen percent का डिस्काउंट फैक्टर सर अगर हम इस पर अप्लाई करें तो ईयर वन का सिक्सटीन परसेंट का डिस्काउंट फैक्टर अप्लाई करें ईयर वन का, अब ये ईयर थ्री नहीं है हमारे लिए, ईयर वन है, तो आएगा point eight six two. Year two का जो डिस्काउंट फैक्टर है सर वो आएगा पॉइंट सेवन फोर थ्री और ईयर थ्री का जो डिस्काउंट फैक्टर है सर वो आएगा पॉइंट सिक्स फोर वन। कैसे निकाला ये मैंने, one point one six raise to power minus one raise to power minus two raise to power minus three.
one point
तुम्हारे पास सर आ जाएगी पीवी, हमारे पास आ जाएगी PV
double eight seven point double double eight seven
double eight seven. Next next
one zero one four.
one zero one four.
One four.
Next
One eight four six point zero.
One eight four six. Sir इनको ऐड करें ज़रा, इनको ऐड करें ज़रा, क्या बनता है आपके पास? PV of these cash flows क्या बनती है आपके पास? PVs of these cash flows क्या बनती है?
Three seven four seven.
Three seven Four seven.
Four seven.
इसका मतलब क्या हुआ सर, अगर आप ये प्रोजेक्ट को अभी बंद ना करो, तीन साल और चलाओ तो ये आपको इतना रिटर्न देगा। ठीक हो गया। इस प्रोजेक्ट को अगर आप तीन साल और चलाओ, मीन इसके जो कैश फ्लोज हैं उनकी अगर आप नेक्स्ट थ्री इयर्स तक डिस्काउंटिंग करो इसी सिक्सटीन परसेंट रेट पे, तो ये आपको इतना रिटर्न देगा थ्री सेवन फोर सेवन का। अब हमने देखना है कि अगर इसे बंद करते हैं तो फिर क्या होगा, कि अगर इसे बंद करते हैं तो फिर क्या होगा। तो आइए अब हम देख लेते हैं सर, इसे बंद करते हैं तो फिर क्या होगा। हाँ, तो अगर हम इसे बंद करते हैं सर, तो उसने कहा सर बंद करने पे आपका ये एसेट बिकेगा कितने का, four million का।
Four
कितने का बिकेगा?
four
four million का बिकेगा। कब? ईयर टू के एंड पे, ईयर टू के एंड पे। सर आए अब हम देखते हैं कि अगर इसे डिसकंटिन्यू करते हैं तो फिर क्या होगा। If discontinue at end of year two, ठीक हो गया। अगर हम ईयर टू पे डिसकंटिन्यू करते हैं तो सर हमारा जो सेल प्रोसीड होगी सर, वो सेल होगी कितने की, फोर थाउजेंड की। ठीक हो गया, फोर थाउजेंड की। फोर थाउजेंड की सेल होगी। दो साल के बाद जो एसेट है उसकी डब्ल्यू डी वी कितनी होगी,
two eight one
two eight one two. This mean हमें कुछ गेन होगा, हमें कुछ गेन होगा, उस गेन के ऊपर कोई टैक्स भी अप्लाई होगा। क्या ख्याल है? तो ये ठीक है, ये फोर मिलियन आपको मिलेगा, लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा, उस गेन का टैक्स भी देना पड़ेगा। ठीक हो गया। तो गेन का टैक्स सिर्फ हम निकाल सकते हैं, उस गेन का सिर्फ टैक्स अगर हमने निकालना हो तो क्या करेंगे सर, इसमें से हम लेस करेंगे tax on gain. So less क्या करने जा रहे हैं, टैक्स ऑन गेन। सर वो कैसे निकलेगा, आपका फोर थाउजेंड है माइनस आपकी उस वक्त डब्ल्यू डी वी है two eight one two point five
multiply by point
multiply by हम थर्टी परसेंट टैक्स करेंगे। सर वो कितना होगा, three five
three five six point two six point.
Six three five six point two five sir इतना आपको टैक्स भी देना पड़ेगा। ठीक हो गया। लेकिन साथ अगर आप बंद करते हो सर तो तीन माह का रेंट भी तो कमिटेड है, तीन माह का रेंट भी कमिटेड है। क्या ख्याल है? वो तीन माह का रेंट भी हमने इसमें से माइनस करना है। क्या ख्याल है? सो लेस करेंगे सर रेंट। अब रेंट देखिएगा तीन माह का कमिटेड है, किस डेट से? यहाँ से ऑनवर्ड ना, तो इस डेट का रेंट कितना है सर? Seven twenty six, seven twenty six पूरा नहीं, seven twenty six into three by twelve करेंगे, तीन माह का निकलेगा कितना?
जी sir. One eight one point two.
One eight One point five.
One point five.
अब ये रेंट देने से ऑब्वियसली टैक्स सेविंग भी होगी, क्या ख्याल है? टैक्स सेविंग भी होगी, तो टैक्स सेविंग हम इसमें से क्या करेंगे? माइनस करेंगे। कितने परसेंट टैक्स होता है? Thirty percent. This mean आपको जो रेंट देना पड़ेगा इसका सेवेंटी परसेंट देना पड़ेगा टैक्स सेविंग के बाद। ये बात समझ आती है? क्या ख्याल है? क्यों ये रेंट देने से क्या होगा? नेक्स्ट थ्री इयर्स में आपको टैक्स सेविंग मिलेगी। क्यों? ये क्या करेगा? आपके प्रॉफिट बिफोर टैक्स को कम करेगा, तो टैक्स को क्या करेगा? कम करेगा, तो वो टैक्स सेविंग थर्टी परसेंट होगी।
Ji sir.
This mean इसमें से इसका थर्टी परसेंट माइनस कर दो, या मैं कहूँ कि इसी का सेवेंटी परसेंट ले लो, इसमें से थर्टी परसेंट माइनस कर दो इसका, या डायरेक्टली ही इसका सेवेंटी परसेंट ले लो, तो आपके पास रेंट आफ्टर टैक्स सेविंग आ जाएगा। रेंट आफ्टर टैक्स सेविंग आ जाएगा सर, कितना बनता है वो?
One twenty seven point zero five.
One twenty seven point Zero five minus करेंगे ये भी।
Zero five.
क्या ख्याल है कि इतनी सेल होगी एसेट की अगर आप डिसकंटिन्यू करते हो तो उस वक्त के टाइम पे, ठीक है, इतने का बेच रहे हो, इतनी उसकी डब्ल्यू डी वी है, ये क्या है उस वक्त की डब्ल्यू डी वी, तो आपको क्या होगा? गेन, तो गेन पे आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। ठीक है, कितना टैक्स पे करना पड़ेगा? इतना, मीन इतने का एसेट बेचोगे तो आपकी पॉकेट में ये पूरा नहीं आएगा, आपका गेन का टैक्स पे करना पड़ेगा। फिर अभी आप बंद करते हो चार मिलियन, ठीक है, लेने जा रहे हो, लेकिन तीन माह का रेंट आपको देना पड़ेगा, तो तीन माह का रेंट कितना बनता है सर? इतना। हाँ, वो रेंट की वजह से क्या होगा, तीन माह आगे जो है वो क्या होगी आपकी टैक्स सेविंग भी होगी, वो टैक्स सेविंग थर्टी परसेंट होगी। This mean इसका सेवेंटी परसेंट आपको इतना एक्चुअली रेंट देना पड़ेगा। क्या ख्याल है? सो ये लेने के लिए आपको टैक्स ऑन गेन भी देना पड़ेगा, आपको अफेक्टिवली रेट आफ्टर टैक्स जो है वो इतना देना पड़ेगा रेंट। तो आपके पास सर कितना बेनिफिट बनता है यहाँ से, कितना बेनिफिट बनता है सर?
Three five one six point seven.
Three five
One six point seven.
One six, चलो वन सेवन कर लो पूरा।
ठीक।
थ्री फाइव वन सेवन आपको सर बेनिफिट होगा अगर आप डिसकंटिन्यू करते हो, and if continue
Three seven four seven.
for further three years, तो फिर सर आपका बेनिफिट कितना था?
Three seven four seven.
Three seven four seven. तो आइदर डिसकंटिन्यू करना चाहिए, कंटिन्यू करना चाहिए, कंटिन्यू करना चाहिए। तो डिसीजन आपका देयरफॉर
Project
कौन सी कंपनी का नाम क्या था? एजी शुड
continuous project.
कंटिन्यू। कौन सा प्रोजेक्ट था सर? से चीज S C project
For next year.
for further three years, for further three years as return of three seven four seven is greater than return of discontinue of three five one seven. जी समझ आती है क्वेश्चन की? हमारे आंसर में हमने क्या देना है सर? ये देना है सिर्फ, ये हमें ईयर जीरो वन टू वाली कहानी नहीं देनी। ठीक हो गया। ईयर वन टू थ्री हमारे लिए क्या होंगे? नेक्स्ट थ्री ईयर जहाँ पे हम डिसीजन लेने जा रहे हैं। क्यों? ये तो हो चुका है ना, ये तो हो चुका है, तो हम अभी यहाँ पे बैठ के डिसीजन लेने जा रहे हैं कि आइदर आगे हम इस प्रोजेक्ट को कंटिन्यू करें या ना करें। ठीक हो गया। तो ईयर वन टू थ्री हमारे लिए ये हैं, अगले तीन साल उनकी सेल्स, उनकी वेरिएबल कॉस्ट, उनकी फिक्स कॉस्ट, उनका रेंटल, उनकी डेप्रिसिएशन और गेन या loss on disposal, profit, tax apply किया। उसके बाद हमने non cash item add back की और एंड पे आपको इन्वेस्टमेंट के अगेंस्ट ये मिलना भी था। तो यहाँ से हमने पीवी निकाली तो हमें रिटर्न पता चला कि अगर तीन साल चलता है तो ये रिटर्न होगा, हाँ अगर डिसकंटिन्यू करते हैं तो फिर ये रिटर्न होगा। तो देखना है अगर ये बड़ी होती तो डिसकंटिन्यू का डिसीजन दे देते, नहीं ये अमाउंट बड़ी है तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, कंटिन्यू करेंगे। ठीक हो गया। इसको प्लीज़ नेक्स्ट क्लास से पहले एक दफ़ा खुद से अटेम्प्ट कर लेना है, ये चीज़ आपके आंसर में नहीं आनी चाहिए, ये चीज़ आपके आंसर में नहीं आनी चाहिए। वो तो सिर्फ आप लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए ये फिगर कहाँ से निकल रही हैं, उसके बिना भी ये फिगर निकल आनी थी। क्यों? क्वेश्चन के अंदर उसने ईयर वन ईयर टू दोनों की चीज़ें दी हुई हैं, तो थ्री निकालना मुश्किल काम नहीं है। सो बस आज के लिए इनफ है इतना। होपफुली नेक्स्ट क्लास में कुछ नई चीज़ों के साथ मिलेंगे।